नमस्कार मित्रों, sanskrit sahitya evam sanskriti के चैनल पे आपका स्वागत है। हम आनंद ले रहे हैं समय हितोपदेश का। संजीवक को दमनक और करटक लेके आ गए हैं पिंगलक के पास, सिंह के पास, और वो सिंह जो है उसको समझाया जा रहा है कि महाराज आपने जैसा सोचा था ये वैसा ही बलवान है, लेकिन आपसे मिलना चाहता है, आपको भी उससे मिलना चाहिए, लेकिन सावधानी पूर्वक तैयार रहिए क्योंकि है बलवान। रही बात कि उसकी आवाज सुन के जो आप भयभीत हो गए थे, तो किसी आवाज से भयभीत नहीं होना चाहिए। और इस संदर्भ में बड़ी सुंदर सी कथा आपको सुनाई, जिसमें एक कुट्टिनी जो है किस प्रकार से एक बंदर के द्वारा घंटा बजाया जाता था जिससे सब लोग डरते थे, उसको ले आई। इस कथा को सुनाने के बाद सिंह को इस बात का विश्वास दिला दिया गया कि आवाज जैसा होता है उस आवाज के कारण को जाने बिना उससे भयभीत नहीं होना चाहिए। और फिर संजीवक को उसके पास लाया जाता है, सिंह के पास। ततः संजीवक आनीय दर्शनम कारिता। दोनों ने एक दूसरे को देखा है, दर्शन करने संजीवक आया था, लेकिन सिंह भी उसको देखने के लिए बड़ा कि जिसका इतना नाद है वो कैसा बलवान है, तो सिंह भी उसके दर्शन तो करना ही चाहता था। पश्चात तत्रैव परम प्रीत्या निवसति। अब दोनों ने एक दूसरे को देखा। बैल को तो पता है, उस वृषभ को तो पता है कि सिंह बलवान है, क्योंकि वो तो जंगल का राजा है ही है। लेकिन वो सिंह भी उस बैल की गर्जना से इस प्रकार से अभिभूत हुआ है कि ऐसे किसी शक्तिशाली के साथ अगर मित्रता हो जाए तो इसमें बुराई कुछ भी नहीं है। तो दोनों की मित्रता हो गई है और फिर तो वो संजीवक वहीं उस सिंह के साथ ही रहने लग गया है। चलिए कथा को आगे लेके चलते हैं। अथ कदाचित तस्य सिंहस्य भ्राता स्तब्ध कर्ण नामा सिंह समागतः। अब एक बार की बात है कि उस पिंगलक का भाई स्तब्ध कर्ण नाम का सिंह जो है वहाँ आकर के पहुँचता है। तस्यातिथ्यम कृत्वा समुपवेश्य पिंगलकः तदाहाराय पशुम हंतुम चलितः। अब उसका स्वागत सत्कार किया गया और उस स्तब्ध कर्ण को, अपने भाई को वहाँ बिठा करके, और पिंगलक उसके लिए शिकार करने के लिए निकलता है कि भाई इसको भोजन करवाना है तो चलो किसी पशु का शिकार करके आते हैं।
तब संजीवक कहता है, अत्रांतरे संजीवको वदति देव। हे महाराज, अद्य हत मृगाणाम मांसानि क्व? अरे आज सुबह ही तो आपने मृगों का शिकार किया था, तो जिस मृग को आपने आज सुबह मारा था उसका मांस कहाँ गया? राजा, तब राजा कहता है, दमनक कर कटको जानीता। भाई मुझे नहीं पता, हो तो दमनक और करटक को पता होगा। मैं तो लाया, शिकार करके आया, मैंने अपना खा लिया, जो बचा है उसका क्या हुआ वो तो दमनक और करटक को पता है। तब संजीवक कहता है, संजीवक को ब्रूते, ज्ञायताम किमस्ति नास्ति वा। भाई ये हमें जानना तो चाहिए ना कि आज की जो कमाई हम करके लाए हैं, हमने जितना उपयोग किया उतना तो उपयोग हो गया, इसके बाद की हमारी कमाई बची या कहाँ गई हमें जानना तो चाहिए ना। ज्ञायताम, जानिए, किमस्ति नास्ति वा, वो है या नहीं। देखिए संजीवक तो शाकाहारी प्राणी है, वो तो खा नहीं जाएगा, उसके ऊपर तो कोई आरोप आ नहीं सकता है। तो उसका कहना यह कि हमें यह जानना तो चाहिए। सिंहो विमृश्याह नास्त्येव तत्। सिंह थोड़ा विचार करता है फिर कहता वो नहीं ही होगा। यानी जिस मृग को मैं सुबह शिकार करके लेके आया हूँ, अब उसमें कुछ बचा नहीं होगा। तब संजीवक कहता है, संजीवक को ब्रूते, कथम एतावन मांसम ताभ्याम खादितम। वो दोनों मिलके इतना सारा मांस खा तो नहीं सकते हैं। भाई बचना तो चाहिए ना। मान लीजिए आपने खा लिया, जो मृग का मांस बचा हुआ था उसमें से वो दोनों खा लें तो भी बचना तो चाहिए, इतना सारा मांस वो दो तो खा नहीं सकते हैं। तब राजा कहता है, खादितम व्ययितम अविधीरितम च। अरे कुछ खाया होगा, कुछ बांटा होगा, कुछ बर्बाद किया होगा। प्रत्यहम एष क्रम, उनका तो रोज का यही क्रम है। मतलब नित्य प्रति पिंगलक शिकार करके लाता है, वो अपना खा लेता है, इसके बाद जो बचता है दोनों की पार्टी होती है, उनके मित्रों की पार्टी होती है। और रहा बचा आप क्या, जब रोज खूब भरपेट मिल रहा है ना, तो फिर का बर्बाद हो तो बर्बाद भी हो, ऐसे में कुछ ध्यान तो रहता नहीं है। तब संजीव को ब्रूते कहता है, कथम श्रीमद देवपादानाम मनोचरण एव क्रियते। भाई इस प्रकार का व्यवहार तो योग्य नहीं माना जा सकता है। महाराज आप इतनी मेहनत करते हैं, आप इस प्रकार से सब कुछ तैयार करते हैं, और आपकी अनुमति के बिना ही आपकी वो जो संपत्ति है, आपकी वो जो कमाई है, भाई बड़ी मेहनत करके एक शिकार किया जाता है जंगल में, और तो इन लोगों की कोई कमाई है नहीं, यही इनकी कमाई होती है ना।
तो उसके साथ इस प्रकार का व्यवहार किया जाना ये तो किसी भी प्रकार से योग्य नहीं माना जा सकता है। अब देखिए, संजीवक का कोई इरादा ऐसा नहीं है कि वो निंदा कर रहा है, लेकिन जो सही बात है वो तो सभी को समझ में आनी चाहिए और योग्य समय पे कहनी भी चाहिए। राजा, तब राजा कहता है, मदिया गोचरे नैव क्रियते। अरे मेरे पीछे की क्या बात है, अरे वो तो मेरे सामने ही ये सब करते रहते हैं। तब संजीवक कहता है, नैतद उचितम, महाराज आपको रोकना चाहिए, मतलब ये योग्य नहीं है। अगर आपकी संपत्ति है, आपका उस पर अधिकार है, आपके सामने कोई आपकी संपत्ति को बर्बाद कर रहा है तो ये चीज चलाई तो नहीं जा सकती है ना, ये कैसे स्वीकार किया जा सकता है। ना निवेद्य प्रकुर्वीत भर्तुः किंचिदपि स्वयं कार्यमापत प्रतिकारात अन्यत्र जगती पते। देखिए, हमारे शास्त्र ये कहते हैं कि बिना स्वामी की आज्ञा के हमें कोई काम नहीं करना चाहिए। मान लीजिए कि कोई काम आवश्यक है, आपके पास आज्ञा लेने का समय नहीं है, तो भी स्वामी को कम से कम उसका ज्ञान हो, ये बात उसको बतानी बहुत जरूरी होती है। यानी स्वामी की आज्ञा लिए बिना या स्वामी को बताए बिना स्वयं किंचिदपि न निवेद्य, अपने आप कोई कार्य नहीं करना चाहिए। यह प्रत्येक सेवक को पता होना चाहिए। सेवक का यह धर्म है, उसको इस चीज का ज्ञान होना चाहिए कि बिना स्वामी की आज्ञा के उसको कुछ भी अपने आप नहीं करना चाहिए। हां, एक स्थिति ऐसी है, कार्यम आपत प्रतिकार, अगर कोई विपत्ति आ रही है और उसका प्रतिकार करना है तो फिर आप आज्ञा लेने के लिए नहीं खड़े रह सकते हैं कि साहब अब तो आज्ञा मिले तो इसका प्रतिकार करें, नहीं तो नहीं कर सकते। नहीं, अगर कोई विपत्ति आ रही है और उसका प्रतिकार करना है तो आज्ञा लेने के लिए नहीं खड़ा रहना है, तब तो फिर जो करना चाहिए वो कर लेना चाहिए। लेकिन आपत्ति के अतिरिक्त, क्योंकि आपत्ति के लिए तो हमारे यहां वैसे भी कहा गया है कि आपत्ति काले मर्यादा नास्ति, जब आपत्ति आकर के खड़ी हो जाती है तो उस समय मर्यादाओं का उल्लंघन स्वीकार्य होता है, अन्यथा बिना सम्मति के, बिना अनुमति के इस प्रकार का व्यवहार सेवकों के लिए उचित नहीं माना जा सकता है। कमंडलूपमामात्य तनुस्त्यागो बहुग्रहा नृपते किम क्षणो मूर्खो दरिद्रः किम वराटकः। भाई मंत्री जो होता है वो कमंडल की तरह होता है।
कमंडल की डिजाइन ऐसी होती है कि नीचे चौड़ा होता है, ऊपर का मुंह जो है थोड़ा सकरा हो जाता है, छोटा हो जाता है। तो ये नहीं है कि एकदम से कुछ उसमें से पानी फैल जाए। तो कमंडल की विशेषता ही ये होती है कि जिसमें अधिक संग्रह की क्षमता है और उसमें से आप बाहर निकालें तो थोड़ा-थोड़ा जल बाहर आता है और अधिक जल उसके अंदर संचित रह जाता है। तो अमात्य को, मंत्री को बिल्कुल कमंडली की तरह होना चाहिए, जिसमें त्याग कम और संग्रह अधिक करने की शक्ति होती है। यानी यही मंत्री की विशेषता होती है, वही मंत्री श्रेष्ठ है जो कमंडल की तरह हो, जो त्याग कम करे, यानी व्यय कम करे, खर्च कम करे और संग्रह अधिक किया करे। क्योंकि समय जो है ना, किम क्षणो मूर्खो दरिद्रा किम वराट का नृपते। भाई मूर्ख लोगों को समय की कीमत पता नहीं है। समय अनमोल होता है, एक बार जो चला गया वापस नहीं आना है। और समय का व्यय किए बिना आप कुछ भी कमा नहीं सकते हैं, कुछ एकत्रित नहीं कर सकते हैं। यानी आपने अपनी आवक खड़ी करने में, आपने अपने लिए संपत्ति अर्जित करने में जो समय लगाया है, संपत्ति चली जाएगी, एक बार मिल जाएगी, लेकिन वो समय कहां से आएगा? लेकिन मूर्ख लोगों को उस समय की अगर कीमत नहीं है, इसलिए बहुत समय लगा करके जिस संपत्ति को अर्जित किया हो उसको बर्बाद कर दिया करते हैं। और जो दरिद्री है ना, वैसे तो आप कहेंगे कि उसको पाई की कीमत क्यों पता नहीं है, लेकिन वास्तविकता यही है, दरिद्री दरिद्र इसलिए नहीं है कि वो कुछ करता नहीं है, लेकिन क्या करना चाहिए और एक एक पाई का एकत्रीकरण कैसे करना चाहिए, ये चीज वो नहीं समझ पाता, वही दरिद्र रहता है। देखिए, हमारे यहां ग्रंथों ने ये कहा है कि दरिद्र पैदा होना, इसमें मेरी गलती नहीं है, लेकिन अगर मैं दरिद्र मरता हूं तो इसमें किसी और की गलती मैं नहीं निकाल सकता, उसमें सिर्फ और सिर्फ मेरी ही गलती है। और दरिद्री वही व्यक्ति मरता है जो पैसे की कीमत को नहीं समझता है। सही अमात्यः सदा श्रेयान काकिनीम यह प्रवर्धते, कोशः कोशवतः प्राणाः प्राणाः प्राणान भूपते। भाई वही अमात्य श्रेष्ठ होता है जो एक एक पाई, एक एक कौड़ी की कीमत समझता है और बूंद बूंद से, एक एक पाई से अपने कोष को समृद्ध बनाता है। ध्यान दीजिएगा, मंत्री वही श्रेष्ठ है जो राजा के कोष की चिंता करता है, जो राजा के कोष में से अपव्यय हो, ये कभी नहीं सहन करता है। व्यय करने के समय पे कमंडल की तरह थोड़ा खर्च और अधिक संग्रह में जो विचार करता है, यहाँ पे जो कहा है काकिनीम, एक एक कौड़ी, एक एक दमड़ी, एक एक पैसा, आज की भाषा में कहा जाए, पहले क्या है कि पैसे की जगह कौड़ी चला करती थी, इसीलिए तो लोग कहते हैं कि तुम तो दो कौड़ी के आदमी हो, यानी आज की भाषा में कहें तो दो पैसे के आदमी हो, इस प्रकार की ये बात है। तो जो एक एक पैसा एक एक कौड़ी से राजा के खजाने को बढ़ाता रहता है, वही श्रेष्ठ मंत्री होता है, क्योंकि राजा के प्राण प्राण है ये मानने वाला मूर्ख है। राजा का वास्तविक प्राण उसका राजकोष होता है। आज आप देख लीजिए, सबसे बड़ा जो पैसे का भंडार है वो इस समय बीजेपी के पास है। आज के पेपर को मैंने पढ़ा तो उसमें जो न्यूज थी, किसी की संपत्ति दो गुनी होती है, किसी की दस गुनी होती है, किसी की सौ गुनी होती है, किसी की हजार गुनी होती है। यहां तो चार हजार आठ सौ गुनी हुई है। चार हजार आठ सौ परसेंट से बीजेपी की जो लोगों से पार्टी फंड में दान मिला करता है ना, इतनी संपत्ति बीजेपी की बढ़ी है। आप उनकी विकास यात्रा को, आप उनकी दौड़ को अब रोक नहीं सकते, क्योंकि राजा के पास अगर कोष होता है तब भी वो जो निर्णय लेने, जो काम करने, जैसे काम करने, जिससे करवाने हैं, वो करवा सकता है। अगर धन ही नहीं है तो राजा के शरीर में प्राण बने रहें, आप उसको प्राणवान भले माने, लेकिन राजा के वास्तविक प्राण उसके कोष में हुआ करते हैं। किम चान्यैर्न कुलाचारै सेव्यतामिति पुरुषः धनहीनः स्वपत्न्यापि त्यज्यते किम पुनः परै। अब धन के महत्व को लेकर के एक फिर श्लोक आ जाता है कि धन आदि को जाने बिना चाहे जितना उत्तम कुल हो, चाहे जितना पढ़ा लिखा श्रेष्ठ गुणवान हो, कोई उस व्यक्ति की सेवा नहीं करता है। ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति के पास धन ना हो तो कुलवान हो, गुणवान हो, विद्वान हो, जितने अच्छे अच्छे विशेषण हैं, सारे वान लगा लीजिए, खाली एक लक्ष्मीवान ना हो तो कोई उसकी सेवा के लिए तैयार नहीं होता है। आप अगर आपकी सेवा में किसी को रखना चाहते हैं ना, आप विद्वान हैं, शायद कोई शिष्य आपको मिल जाए जिसको विद्या प्राप्त करनी होगी, लेकिन कितने दिन आपके यहाँ रहेगा? जिस दिन विद्या पूरी हो जाएगी उस दिन चला जाएगा। लेकिन अगर आप धनवान हैं, जो सेवक आपके यहाँ आएगा, आप उसकी इच्छाएँ पूरी करते रहेंगे, आप वृद्ध होकर मरेंगे, तब तक आपकी सेवा में लगा रहेगा। और कहते हैं कि धनहीना सुपत्न्यापी, धनहीन व्यक्ति को तो उसकी अपनी पत्नी भी छोड़ देती है, तो कोई और अगर छोड़ता है तो इसमें तो बुरा मानने की बात ही क्या है। यानी राजा के पास अगर कोष नहीं है तो ना तो वो सेना खड़ी कर सकता है, ना उसके आसपास सेवक रहेंगे। अरे सेना और सेवक की बात तो जाने दो, हो सकता है कि रानी भी छोड़ के चली जाए। तो भैया धन बड़ा महत्वपूर्ण है, और जो राजा के सेवक राजा के धन का अपव्यय करते हैं, वो ध्यान नहीं रखते हैं, वो राजा के सबसे बड़े दुश्मन हैं। ये बात यहाँ संजीवक अपने राजा से कह रहा है। जो उसने शिकार किया वो शिकार दमनक और करटक ने बर्बाद किया है। इस संदर्भ में इससे आगे की कथा हम अगले वीडियो में सुनेंगे। मैं हूँ Dr. hariniwas। आनंद लीजिए, अच्छा लगे तो मित्रों के साथ शेयर कीजिए। चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti और आप सुन रहे हैं हितोपदेश।